Having epithelial tissue, ये फर्स्ट टाइप है Animal tissues का। तो epithelial tissue में क्या होता है, epithelial tissue एक्चुअली क्या होता है ना कि जो एक कॉन्टीन्यूस शीट ऑफ cells होते हैं, जैसे हमें आपने अगर देखा हो घर में हमारे टाइल्स लगी होती है ना, ये पूरे घर में ऐसे करके टाइल्स लगी हुई हैं, ठीक है। तो ये जो epithelial tissue ये भी कुछ ऐसे टाइल्स की तरह ही होता है, कॉन्टीन्यूस शीट की तरह इनमें cells जो है वो अरेंज होते हैं, और जो ये cells होते हैं बहुत क्लोजली पैक्ड होते हैं, ठीक है। इनमें कोई भी intercellular space between the cell, कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है। अब ये epithelial tissue प्रेजेंट कहाँ पे, लोकेशन कहाँ पे इनकी, जो epithelial tissue होता है वो मेनली जो हमारी स्किन होती है ना, जो हमारी आगे स्किन के अंदर क्या होते हैं बॉडी ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि हमारे जो भी मसल्स हैं या बोन्स हैं उनके ऊपर एक स्किन होती है, तो स्किन के ऊपर कौन सा टिश्यू होता है, स्किन के ऊपर epithelial tissue होता है, ठीक है। इवन तो जो हमारी बॉडी ऑर्गन्स है वो ऑर्गन्स के अराउंड भी कौन सा टिश्यू होता है, epithelial tissue होता है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, अगर हमारी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स में कोई भी कैविटीज़ वगैरह या होल वगैरह रह जाए ना, या हॉलो कोई चीज़ रह जाए, होल्स रह जाए, तो उन होल्स को कवर करने के लिए तो उनके आसपास क्या प्रेजेंट होता है, epithelial tissue. तो ये हमारे पास टाइप्स गिवन epithelial tissue की, जो कि है क्यूबॉइडल, स्क्वेमस, कॉलमनर, सेंसरी। ये हम मेनली हम इसमें क्या पढ़ेंगे, मेनली हम इसमें स्क्वेमस पढ़ेंगे, क्यूबॉइडल पढ़ेंगे और कॉलमनर पढ़ेंगे, ठीक है। बाकी तो आप नेम ही लर्न कर लो कि इसमें सेंसरी एपिथेलियम भी आ जाता है, ग्लैंडुलर एपिथेलियम भी आ जाता है और सिलिएटेड एपिथेलियम भी आ जाता है, ठीक है। बट मेनली हम ये थ्री अच्छे से रीड करेंगे क्या होते हैं। तो first we are having squamous epithelium. Squamous epithelium कुछ ऐसे दिखता है। Squamous epithelium का लोकेशन कहाँ पे कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ये, जो हमारी आउटर लेयर होती है स्किन की या लाइनिंग होती है एल्वली की, ब्लड वेसल्स में, बॉडी कैविटी में या बकल कैविटी, बकल कैविटी जैसे हमारा माउथ वगैरह, ठीक है, उसमें क्या प्रेजेंट होता है, Squamous epithelium. अब ये बनता कैसे, स्ट्रक्चर हमने रीड करनी है। ये मैंने आपको पहले बताया था कि Squamous Epithelium कैसे बनेगा कि अगर हमारे घर में कोई टाइल्स लगी हैं, ठीक है, टाइल्स ऐसे अरेंज है ना, बिल्कुल साथ साथ में अरेंज है, वैसे ही एक पूरी फ्लैटेंड शेप में क्या होगा, एपिथेलियम टिश्यू के cells कंबाइंड होंगे, ठीक है। ये स्केल लाइक cells होंगे, स्केल मतलब ऐसे करके पूरा कंबाइंड होगा स्केल की तरह, और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम पेवमेंट एपिथेलियम भी बोल सकते हैं, ठीक है। अभी Squamous Epithelium का फंक्शन क्या होगा कि जो भी अंडरलाइंग tissues हैं, जो भी हमारे स्किन के अंडरलाइंग tissues हैं, उन सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए कौन से कौन से tissues होते हैं, Squamous Epithelium होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ गया हमारे पास Cuboidal Epithelium. क्यूबॉइडल जैसे नाम से क्लियर है, क्यूबॉइड, जो cells जैसे क्यूबॉइड की फॉर्म में अरेंज है, ये cells जैसे क्यूबॉइड की फॉर्म में अरेंज है ना, इसे हम बोलेंगे Cuboidal Epithelium. ये कहाँ पे प्रेजेंट होंगे, ये प्रेजेंट होंगे किडनी में, थायराइड में, ठीक है, थायराइड होता है, ग्लैंड होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, थायराइड ग्लैंड में होंगे, या जो टेस्टिस एंड ओवरीज के जो भी होंगे ना वहाँ पे वहाँ पे प्रेजेंट होंगे Cuboidal Epithelium, ठीक है। अब इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है क्यूब लाइक cells, क्यूब बोलो क्यूबॉइड बोलो, तो ये क्यूब लाइक cells प्रेजेंट होते हैं, क्यूब लाइक cells होते हैं, ऐसे अरेंज्ड होते हैं, जैसे टाइल्स अरेंज है वैसे टाइल्स की फॉर्म में भी क्यूब्स की फॉर्म में ऐसे साथ साथ में अरेंज है, ठीक है।
ये सिंगल लेयर होता है, इनमें जो न्यूक्लियस होता है वो सेंटर में प्रेजेंट है, सेल्स के बिल्कुल सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब इसका फंक्शन क्या है कि जो भी absorption या secretion होनी है गैमीट्स की, टेस्टिस में या ओवरीज में गैमीट्स बनते हैं, तो वो गैमीट्स बनने में कौन हेल्प करते हैं, वो हेल्प करते हैं हमारे epithelial tissue, और epithelial tissue में कौन आता है, Cuboidal Epithelium, ठीक है। Next type we are having columnar epithelium. Columnar मतलब कॉलम्स, जो सेल्स जैसे कॉलम की फॉर्म में अरेंज होंगे, ठीक है, वो कौन से होंगे, Columnar Epithelium. ये कहाँ पे प्रेजेंट होंगे, लाइनिंग ऑफ पैरनेक्स, जो हमारे यहाँ पे फूड पाइप के जैसे साउंड बॉक्स के अंदर एक पैरनेक्स होता है उसमें लाइनिंग में प्रेजेंट होंगे, स्टमक में प्रेजेंट है, इंटेस्टाइन में, स्वेट ग्लैंड में, सेबीशियस ग्लैंड, सेबीशियस ग्लैंड मतलब ऑयल ग्लैंड्स, जो हमारी बॉडी में ऑयल ग्लैंड सिक्रेट होते हैं ना, ऑयल सिक्रेट होता है फेस पे, वो सेबीशियस ग्लैंड से सिक्रेट होता है, ठीक है। तो वहाँ पे कौन से टिश्यूज प्रेजेंट होंगे, वहाँ पे होंगे Columnar Epithelium, ठीक है। अभी इनका स्ट्रक्चर कैसे है, ये सिलेंड्रल cells की फॉर्म में होती हैं, ऐसे सिलेंडर की फॉर्म में, कॉलम्स की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। और इनका जो न्यूक्लियस होता है वो बेस के नियर होता है, न्यूक्लियस बिल्कुल बेस के नियर होगा, और ये भी एक सिंगल लेयर ही होंगे, ऐसे सिंगल सिंगल लेयर के फॉर्म बने होंगे Columnar Epithelium, ठीक है। इनका फंक्शन भी क्या होगा, कोई भी absorption या secretion होनी है, कोई भी जैसे ऑयल की secretion होनी है, स्वेट की secretion होनी है हमारी बॉडी में, वो हेल्पफुल कौन थे, कौन करवाते हैं, वो Columnar Epithelium होते हैं, ठीक है। Next we having ciliated epithelium. Ciliated epithelium जैसे ऐसे होते हैं, कॉलमनर की फॉर्म में होते हैं, पर इनमें ऐसी ऐसी लाइनिंग होती है, ऐसे ऐसे हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, इसे हम सिलिएटेड एपिथेलियम बोलते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है, लाइनिंग ऑफ नेसल पैचेस हमारे नोज में प्रेजेंट होते हैं, ट्रैकिया में, ओविडक्टल फनल में, ओविडक्ट में, ठीक है। ये सभी जो एरियाज है, लोकेशन है, आपने लर्न रखनी है कि यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, सिलिएटेड एपिथेलियम प्रेजेंट होता है, ठीक है। इनके अभी स्ट्रक्चर कैसी है, ये मॉडिफाइड Columnar cells होते हैं, ऐसे कॉलम्स की फॉर्म में होते हैं, बट विद सीलिया। सीलिया मतलब ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर, तो इनमें हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। तो अभी इसका फंक्शन क्या है, cilia make the substance to move in the cavity. अगर कोई भी सब्सटेंस को कोई भी कैविटी, कोई भी स्मॉल मतलब एरिया में मूव करना है, तो जो भी ये सिलिएटेड एपिथेलियम होगा ये हेल्पफुल करेगा कोई भी सब्सटेंस को मूव करवाने के लिए inside the body, okay. Next आ गया ग्लैंडुलर एपिथेलियम। ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहाँ पे प्रेजेंट होगा, जो हमारे स्टमक के ग्लैंड्स हैं, इंटेस्टाइन में, स्किन में, मैमरी ग्लैंड्स हैं, सभी में कौन सा प्रेजेंट होगा टिश्यू, ग्लैंडुलर एपिथेलियम प्रेजेंट होगा, ठीक है। अब इनकी स्ट्रक्चर कैसी है, ये मॉडिफाइड कॉलमनर, Columnar Epithelium को और थोड़ा सा मॉडिफाई करके क्या बनता है, ग्लैंडुलर एपिथेलियम, वैसी होती है, कॉलमनर की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इनकी फंक्शन क्या है, ये डाइजेस्टिव जूसेस को सिक्रेट करते हैं, ऑयल secretion में हेल्पफुल करते हैं। जैसे टीयर्स आते हैं हमारी बॉडी के अंदर, टीयर्स होते हैं ना, आइज में टीयर्स आते हैं, वो टीयर्स भी कहाँ से, कौन सी टिश्यूज़ की हेल्प से आते हैं, ग्लैंडुलर एपिथेलियम। या मिल्क इन द फीमेल्स, वो भी कैसे प्रोड्यूस होता है, ग्लैंडुलर एपिथेलियम की हेल्प से। तो नेक्स्ट आ गया हमारे पास सेंसरी एपिथेलियम। सेंसरी जैसे नाम से क्लियर है, सेंसरी, सेंस ऑर्गन्स, वो टिश्यूज जो हमारे सेंस ऑर्गन्स में प्रेजेंट होंगे वो टिश्यूज को हम क्या बोलेंगे, सेंसरी एपिथेलियम। सेंस ऑर्गन जैसे हमारे टेस्ट बड है, टंग्स है, टंग कह लो, ठीक है, ईयर्स, नोज, आईज, इन सभी में कौन से टिश्यू है, इन सभी में सेंसरी एपिथेलियम टिश्यू है, ठीक है। ये भी मॉडिफाइड Columnar Epithelium है, बट इनके जो फ्री एंड्स होते हैं उनमें सेंसरी cells लगे होते हैं, और you can see यहाँ पे सेंसरी हेयर्स होते हैं जो सेंस करने में हेल्पफुल होते हैं, जो ईजी सेंस कर लेते हैं, ठीक है। जैसे टेस्ट का सेंस कर लिया, हेयर का सेंस कर लिया, कोई स्मेल सेंस कर ली, वो सेंसरी एपिथेलियम होंगे, ठीक है।
इनका फंक्शन क्या होगा कि कोई भी सेंसरी स्टिमुलस है, कोई भी हमें मान लो कि टेस्ट करना है, कुछ देखना है या कुछ मतलब सम, हमें सूंघना है कि क्या कौन सी स्मेल है ये, तो वो सभी कौन से होंगे, वो sensory epithelium, sensory tissues helpful होंगे उनमें, ठीक है।